दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपी पुलिस कांस्टेबल का फॉर्म जो है कैसे फिल करेंगे अगर आप एक अदर स्टेट के कैंडिडेट से, अगर आप जो है मान लीजिए यूपी के निवासी नहीं है और आप फॉर्म भरना चाहते हैं यूपी पुलिस कांस्टेबल का, तो उसके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स जो है अपलोड आपको करने होते हैं, क्या क्या जानकारियां भरनी होती है, सारा प्रोसेस जो है हम लाइव यहाँ पे आपको बताने वाले हैं। एक लाइव फॉर्म फिल करके भी बताऊंगा, एक कैंडिडेट से उनका हम यहाँ पे अप्लाई करके भी आपको दिखाने वाले हैं जो अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं। तो आप यहाँ देखिए, समझिए सारी बातों को और इसी तरह से फॉर्म को अप्लाई करिए अगर आप अदर स्टेट के कैंडिडेट्स हैं तो। यहाँ देखिए आपको अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपका जो है व्यक्तिगत विवरण आपको देना है। यहाँ पे बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जा रहे हैं कि यहाँ पे हम जानकारी को क्या भरें, कैसे भरें, चीजों को समझिए फ्रेंड। देखिए ये कह रहा है फर्स्ट नेम क्या है आपका और अंतिम नेम क्या है आपका। मान लीजिए किसी का तीन जो है लेटर में नाम है, जैसे मान लीजिए दीपक कुमार सिंह, तो यहाँ दीपक ऐसे और यहाँ कुमार लिख देगा और यहाँ सिंह लिख देगा ऐसे, और फिर इस सबको कंबाइन करके यहाँ पे पूरा नाम लिख देना, दीपक कुमार सिंह यहाँ पूरा लिख देना है। अब बात आती है मान लीजिए किसी का नाम सिर्फ दीपक है, अंतिम नाम या मिडिल नेम कुछ है ये नहीं है, तो सिर्फ यहाँ दीपक यहाँ लिख देगा और यहाँ पे भी दीपक इसको लिख देगा। ये लास्ट नेम भरने मैंडेटरी नहीं है, ठीक है। अब बात आती है किसी का दो अक्षर का नाम है तो यहाँ लिख देगा दीपक और यहाँ कुमार और फिर यहाँ पे पूरा नाम दीपक कुमार। तो ये जानकारी को समझना होगा आपको और इसी तरह से भरना होगा। अब आप देख लीजिए कि आपका कितने जो है अक्षर का नाम है, आप देख लीजिए उस हिसाब से यहाँ पे जानकारी को भर दीजिएगा, ठीक। अब यहाँ डेट ऑफ बर्थ का आपको चॉइस करना है, तो देखिए अदर स्टेट वालों को डेट ऑफ बर्थ ना 18 से 25 रखा गया है, तीन साल का छूट मिल गया सभी कैटेगरी में, तो 18 से 25 के बीच आप आते हैं तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेंगे। यहाँ से डेट ऑफ बर्थ आप चॉइस कर लेंगे जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है। यहाँ पिताजी का नाम क्या है, माता जी का नाम है। ये जो भी जानकारी आपको देना है ना, मैट्रिक का जो मार्कशीट होता है ना उसके अकॉर्डिंग आपको देना होता है। स्पेलिंग सब चीज कैपिटल लेटर में ही लिखना होता है। या जेंडर बताएंगे, या मोबाइल नंबर, उस मोबाइल नंबर को दोबारा यहाँ कंफर्म करेंगे। आधार नंबर देना चाहते दीजिए, वरना इसे छोड़ सकते हैं। ईमेल आईडी देना है, ईमेल आईडी को कंफर्म करना है, या नेशनलिटी आपको बताना है। बहुत सारे लोगों का ना ओटीपी का प्रॉब्लम आ रहा है, तो हम सारी चीजों को बताएंगे, समझिएगा कैसे आपको ओटीपी को वेरीफाई करना। अदर इन्फॉर्मेशन में पूछ रहा है कि आप उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं, तो यहाँ पे आप नो कर देंगे। ये पूछ रहा है कि आपका जो है कौन से राज्य के निवासी हैं, तो यहाँ पे आप चुनाव कर लेंगे जो भी राज्य के निवासी हैं। आपका कैटेगरी ऑटोमेटिक जनरल हो जाएगा। तो अगर आप अदर स्टेट के हैं, यूपी के छोड़ के आप किसी भी दूसरे राज्य से फॉर्म भर रहे हैं, तो आपका यहाँ पे ना कैटेगरी जनरल हो जाएगा, भले आप किसी भी कैटेगरी से आते हो तो क्या हुआ, क्योंकि ये स्टेट लेवल की वैकेंसी है, यूपी की वैकेंसी है, इसीलिए ऐसा हर स्टेट के साथ रूल लागू होता है। अगर आप बिहार में कोई भर्ती आई हुई है और फॉर्म भरना चाहते हैं, आप हैं यूपी के या झारखंड या किसी और राज्य के, तो आप जनरल यहाँ पे फाइट करेंगे और जनरल ही आप यहाँ पे होंगे, भले आप किसी भी कैटेगरी से अपने राज्य में होंगे, उससे कोई मतलब नहीं है। अगर आपको जानना है डिटेल में कि अगर यूपी का कोई निवासी है तो उसके ऊपर हमने अलग से वीडियो बनाया हुआ है, वो वीडियो जाके देख लीजिए, चैनल पे आपको मिल जाएगा या सर्च कर सकते हैं आप। अब यहाँ पे आपको शैक्षणिक योग्यता बता देनी है, तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे अपना मैट्रिक का बोर्ड का नाम, फिर यहाँ पे पासिंग ईयर और डेट, तो ये मार्कशीट पे जानकारी रहती है सारा चीज, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे भरेंगे, पास चूज करेंगे, रोल नंबर भरेंगे और यहाँ सर्टिफिकेट नंबर या मार्कशीट सीरियल नंबर, दोनों में से कोई एक लिखना है। बहुत सारे कैंडिडेट्स का जो है मार्कशीट पे लिखा रहता है सर्टिफिकेट नंबर, सीरियल नंबर, ऐसे लिख दिया रहता है कि सर्टिफिकेट नंबर ये सीरियल नंबर है। बहुत से ऐसे कैंडिडेट्स है जिनका सीरियल नंबर सर्टिफिकेट नंबर नहीं रहता है, बिहार की हम बात करें तो बिहार में नहीं रहता ऐसे कुछ लिखा हुआ, तो कॉर्नर पे एक देखेंगे सबसे ऊपर में एक नंबर होता है, वो मार्कशीट का सीरियल नंबर ही माना जाता है, तो उसे आप लिख सकते हैं। उसी तरह से बारहवीं की जानकारी भरेंगे। अगर आप डिप्लोमा की हैं थ्री इयर्स वाला तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं, तो यहाँ डिप्लोमा की जानकारी भर सकते हैं। अगर आप बारहवीं बेस पे फॉर्म भर रहे हैं तो आप बारहवीं की भी जानकारी यहाँ पे भर सकते हैं। यहाँ बोर्ड का नाम, यहाँ पे आपको जो है पासिंग ईयर डेट, और यहाँ पे पास, और यहाँ पे आपको बता देना है रोल नंबर, और उसी तरह से सर्टिफिकेट नंबर या सीरियल नंबर कोई एक बताना है। यहाँ पे अदर स्टेट वालों को कोई भी जाति निवास यहाँ पे लगेगा ही नहीं। फॉर्म सिंपल आपको दसवीं बारहवीं की जानकारी भरना है, पेमेंट जमा करना है, आगे आपको और भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन आएगी, तो हम सभी चीजों को समझेंगे। अब यहाँ आपके पास जो है ओ लेवल का प्रमाण पत्र है DEOAC या NIELIT से कंप्यूटर में, तो आप यहाँ पे हाँ करेंगे और उसकी जानकारी यहाँ पे दे देंगे। आगे आपको सर्टिफिकेट भी अपलोड करना होगा, ये अगर आप हाँ करते हैं तो, नहीं है तो आप इसे नो कर दीजिएगा। जहां पूछ रहा है कि क्या आप टेरिटोरियल आर्मी में दो साल का सेवा दिए है, दिए है तो हाँ करेंगे, वरना नो करेंगे। आपके पास एनसीसी बी सर्टिफिकेट आप यहाँ करेंगे, उसका सर्टिफिकेट के बारे में जानकारी देंगे और आगे चल के आपको अपलोड भी करना होगा, हम बताएंगे, नहीं है तो इसे नो कर देंगे। यहाँ आपका जो भी एड्रेस है प्रॉपर एड्रेस यहाँ लिखेंगे। अगर आप शहर से आ रहे हैं तो शहर में जैसा आपका एड्रेस होता है, लाइन वन लाइन टू, दो लाइन को यूज करते हुए लिखेंगे अच्छे से, गली मकान फ्लैट जो भी होता है इस तरह से लिखेंगे, कॉलोनी वोलोनी जो भी है। फिर यहाँ पे आपको शहर, यहाँ राज्य और डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड लिख देना है। सपोज आप जो है गांव से आते हैं तो यहाँ विलेज लिख दीजिए, यहाँ पोस्ट लिख दीजिए, यहाँ शहर लिख दीजिए, यहाँ राज्य चूज करिए, यहाँ डिस्ट्रिक्ट चूज करिए, पिन कोड लिखिए, तो ऐसे भरना है। तो ये कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस मांग रहा है, मतलब पत्राचार का पता, प्रेजेंट एड्रेस। अब यहाँ मांग रहा है परमानेंट एड्रेस। अगर आपका परमानेंट एड्रेस यानी अस्थायी पता सेम है, इसको टिक करेंगे, सेम सेम इधर कॉपी हो जाएगा। अलग है तो आप अलग अलग भी लिख सकते हैं। और उसके बाद से यहाँ पे प्रीव्यू एंड सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट करते हैं फ्रेंड्स, आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाता है, आप इसे नोट जरूर कर लेंगे। आपके मोबाइल पे एसएमएस आता है और तुरंत जो है ओटीपी भी आता है। तो आप क्या करेंगे, अपने मोबाइल को चेक करेंगे और आपका यहाँ पे जो है प्राइमरीली रजिस्ट्रेशन यहाँ पे हो चुका है। अब हम यहाँ पे एक्टिवेट थ्रू ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपको आईडी एक्टिवेट करना होगा। तो हम क्या करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे जो हमको रजिस्ट्रेशन नंबर मिला है उसे हम यहाँ लिखेंगे और उसके बाद से हम यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, ओटीपी जो हमको प्राप्त हुआ है उसे लिखेंगे और यहाँ पे जो है कैप्चा कोड भरेंगे और एक्टिवेट पे क्लिक करेंगे ना, तब जाके आपका जो है रजिस्ट्रेशन यहाँ पे एक्टिवेट होने वाला है। कि आप लोग को बोल रहा है कि ओटीपी नहीं आ रहा है, तो ओटीपी ना आपके आ जा रहा है। अच्छे से एक बार ट्राई करिए, क्या पता आपने मोबाइल नंबर गलत डाल दिया हो, तो सही से चेक करके फॉर्म भरिए, क्योंकि आपको प्रीव्यू आ रहा है, प्रीव्यू में वेरीफाई करें कि हाँ सारा जानकारी सही है, फिर आप सबमिट करिए। तो इस चीज को विशेष ध्यान देना है। अगर आपके मोबाइल पर ओटीपी नहीं आ रहा है ना, तो आप ईमेल आईडी को भी जरूर चेक करिए, ईमेल पे भी ओटीपी आ रहा है, तो इस चीज को ध्यान देना है, ईमेल को भी चेक करना है। इसीलिए मोबाइल दो बार लिखवाया जा रहा है, इसकी वजह से आपका जीमेल भी दो बार लिखवाया जा रहा है ताकि आपसे गलती ना हो। चलिए हमने यहाँ पे जो है पंजीकरण संख्या, डेट ऑफ बर्थ और ओटीपी यहाँ लिख लिया है। कैप्चा कोड भर के एक्टिवेट पे क्लिक करते हैं। एक्टिवेट करते ही आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा। ओके करेंगे, अब आपको ये लॉगिन पेज पे लेकर आएगा। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना है, डेट ऑफ बर्थ लिखना है और कैप्चा कोड भर के आपको लॉगिन करना है। सपोज आप अकाउंट एक्टिवेट नहीं कर पाते, आपके पास ओटीपी लेट से आता है, तो होम पेज पे आपको एक्टिवेट अकाउंट का ऑप्शन मिलता है, वहां क्लिक करेंगे तो फिर आपको ऑप्शन खुल जाएगा और वहां पे भी आपको लॉगिन करने का ऑप्शन मिल जाता है होम पेज पे, जो इसका आवेदन जहां से आप फॉर्म भर रहे हैं, अप्लाई जहां बटन था उसके जस्ट नीचे बहुत सारे ऑप्शन थे। चलिए करते हैं लॉगिन। लॉगिन करते ही फ्रेंड्स आपका डैशबोर्ड यहाँ ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको चार सौ रुपया एप्लीकेशन फी देना होगा। यहाँ पे नाउ पे ऑप्शन है, इसे क्लिक करेंगे, आपको रिडायरेक्ट करेगा पेमेंट गेटवे पे। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलते हैं पेमेंट जमा करने का। यहाँ पे देखेंगे तो आपको नेट Banking का ऑप्शन है। आप यहाँ पे एसबीआई या अदर बैंक का भी ऑप्शन है, आप इसमें से चुनाव करके नेट Banking के थ्रू आप पेमेंट जमा कर सकते हैं। दूसरा यूपीआई, आप यहाँ पे क्यूआर कोड के थ्रू भी कर सकते हैं। आप यहाँ पे क्लिक करके आप अपना यूपीआई लिखेंगे, वैलिडेट पे क्लिक करेंगे तो आपका नाम यहाँ शो कर देगा और उसके बाद से आपको तुरंत जो है पे नाउ पे क्लिक करना है ना, तो तुरंत आपके फोन पे या गूगल पे जिसका भी यूपीआई आप दिए हैं उस पे जो है चल जाएगा एक एसएमएस और वहां बोलेगा कि आप पे करिए। तो आप इस तरह से पेमेंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे पेमेंट जमा कर दिया है, ये ऑटोमेटिक रीडायरेक्ट कर देगा आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड वाले सेक्शन पे। यहाँ थोड़ा समय लगेगा, तो यहाँ पे आप वेट करेंगे थोड़ी देर और जब तक ये हमको रीडायरेक्ट कर रहा है पेमेंट गेटवे पे, जब तक कंफर्मेशन नहीं होगा तब तक यहाँ पे आपका ऑटोमेटिक ये होगा। यहाँ पे रिफ्रेश वगैरह नहीं करना, ध्यान दीजिएगा। लिख रहा है कि अप्रूव्ड होने तक रिफ्रेश नहीं करना। देखिए ऑटोमेटिक अप्रूव्ड हुआ, ऑटोमेटिक रीडायरेक्ट भी कर दिया। तो यहाँ वेट करना है थोड़ी देर। अब यहाँ देखेंगे तो आपको फोटोग्राफ अपलोड करनी है या सिग्नेचर अपलोड करनी है, तो व्हाइट बैकग्राउंड का फोटोग्राफ आपको अपलोड करनी है और ब्लैक इंक से सिग्नेचर अपलोड करनी है। ये गाइडलाइंस मैं अपने तरफ से नहीं बोल रहा हूँ, ये गाइडलाइंस ऑलरेडी नोटिफिकेशन में दिया हुआ है, आप एक बार जरूर पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। तो ये नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे मैं बोला हूँ। एक चीज बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि डिजी लॉकर के माध्यम से प्रमाण पत्र अपलोड करने का लिंक शीघ्र ही उपलब्ध होगा। तो देखिए ऑलरेडी नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है, आप डॉक्यूमेंट्स दो माध्यम से अपलोड कर सकते हैं, एक डिजी लॉकर के माध्यम से भी और दूसरा बिना डिजी लॉकर का भी आप अपलोड कर सकते हैं। सीधे स्कैन करके यहाँ चूज कर लीजिएगा, अपलोड पे क्लिक करिएगा, अपलोड हो जाएगा। तो अब पता नहीं है लोग कब डिजी लॉकर देंगे कब नहीं देंगे, अब तो मुझे नहीं पता, लेकिन दोनों में से किसी भी माध्यम से आप डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर देंगे, कोई समस्या यहाँ पे नहीं होने वाली है, ठीक है ना। तो यहाँ नोट में लिखा हुआ है, आप नोटिफिकेशन पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपको वहां पे लिखा हुआ है या तो आप डिजी लॉकर के थ्रू अपलोड करिए या आप जो है डायरेक्टली स्कैन करके भी अपलोड करिए। तो सिंपल फाइल को चूज करना है, इसी फाइल में रखिएगा, अपलोड पे क्लिक करेंगे अपलोड हो जाएगा, सिग्नेचर चूज करेंगे अपलोड पे क्लिक करेंगे अपलोड हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे जो है मैट्रिक का मार्कशीट, मार्कशीट नहीं है सर्टिफिकेट मांग रहा है, तो सर्टिफिकेट यहाँ पे आपको अटैच करना है और यहाँ पे बारहवीं क्लास का सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे अटैच करना है, यहाँ देखिए, और चूज करेंगे अपलोड पे क्लिक करेंगे अपलोड हो जाएगा। फिर यहाँ पे आपको फाइनल सबमिशन एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। सबमिट करते हैं फ्रेंड्स आपका फॉर्म जो है कंप्लीटली सबमिट हो जाता है और यहाँ पे लिख देता है wish you all the best. अब आपको यहाँ पे ना प्रिंट एप्लीकेशन पे क्लिक करके आपको जो है प्रिंट कर लेना है। अब अगर मान लीजिए आप फॉर्म भर दिए, अगर कोई गलती हो गया ना तो आप एप्लीकेशन में सुधार कर सकते हैं, लेकिन अभी नहीं, आपको जो है ना वेबसाइट पे अपडेट आएगा तभी आपको यहाँ पे लॉगिन करके सुधार करना होता है। तो हम इसे प्रिंट आउट कर लेंगे और उसके बाद से लॉग आउट यहाँ पे कर देंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमने डिस्कस किया यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है, स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी मैंने आप लोगों को दे दिया। अगर आप अदर स्टेट से हैं तो सिर्फ इतना ही जानकारी आपको भर के जो है फॉर्म को अप्लाई करना है। मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।